मासी जी,
जी
सुना है कि अर्जुन के पास 14 विद्याएं थी, वो कौन कौन सी थी, जरा विस्तार से बताइए।
हाँ जी, सुनिए, ये प्रश्न हुआ आपके द्वारा कि वो अर्जुन के पास में 14 विद्याएं थी, वो कौन सी थी, उनका विस्तार से या खुलासा करके बताया जाए। तो महानुभाव सुनिए, 14 विद्या वैसे राजा भोज के पास में भी थी, परंतु प्रचलित हुई अर्जुन वाली कब, क्यों हुई और कैसे हुई, कहाँ से प्राप्त हुई, इन बातों का भी खुलासा। अर्जुन एक बार इंद्रपुरी में कला सीखने के लिए गया था। वहाँ पर उर्वशी अप्सरा, जो कि इंद्र की अप्सरा थी, जिन्हें हूर कहते हैं, ये वहाँ नाचना गाना किया करती थी। उर्वशी अप्सरा जो है अर्जुन के शानो शौकत पर, अर्जुन के चेहरे पर, अर्जुन की बातों पर, अर्जुन के डील डोल पर और इसकी मधुर वाणी से इसके ऊपर मोहित हो गई। मोहित होने से वहाँ कुछ नहीं बोल सकी, जबकि शाम हो गई और अर्जुन अपने कमरे पर जा कर के सो गया। उस वक्त रात को उर्वशी अप्सरा जो कि अर्जुन के पास में जाती है, जा कर के और दरवाज़ा खड़खड़ाया। दरवाज़ा खड़खड़ाने के बाद में और अर्जुन खड़ा हुआ। अर्जुन खड़ा हुआ तो अर्जुन ने दरवाज़ा खोल कर देखा। खोल कर देखते ही अर्जुन के मन में वो भाव आ गए, अर्जुन के सुने हुए थे कि हमारे कुल की चलाने वाली माता उर्वशी है। उर्वशी किसी उद्देश्य से गई थी, लेकिन अर्जुन के मन में, अर्जुन के मन मस्तिष्क में वो बात आई कि ये हमारी कुल की चलाने वाली कुल माता है। दरवाज़ा खोलते ही सामने उर्वशी को देखा, हाथ जोड़कर कहने लगा, माते प्रणाम। बस माता प्रणाम कहते ही उर्वशी कहने लगी, ओ जा हिजड़े, मैं तो कुछ और ही कारण से आई थी। हिजड़े का श्राप दे दिया। अब देखिए, हिजड़े का श्राप दे दिया। सुबह फिर दरबार लगा। दरबार में अर्जुन ने अपना ये प्रस्ताव रखा इंद्र जी के सामने कि महाराज, मेरे को, मेरे साथ में रात को ये बात हुई। उर्वशी को बुलाया गया और इंद्र ने कहा कि उर्वशी, तैने ये क्या सोचा? बोला जी, मैंने तो जो कुछ सोचा सो सोचा, अर्जुन ने मेरे को माता क्यों कहा? वहाँ पर इस बात का खुलासा हुआ कि मैं थोड़ा सा पीछे से ले रहा हूँ इस बात को। खुलासा हुआ कि पुरूरवा को ब्याही थी ये उर्वशी, इनकी कुली थी इस पुरुवंश की, भरतवंश की, के ये ब्रह्मा, अत्रि, चंद्रमा, बुध और फिर पुरूरवा। उस पुरूरवा के साथ में उर्वशी ब्याही गई थी। उस उर्वशी से ही ये यदुवंश और पुरुवंश दोनों चले थे। पुरुवंश में ही ये अर्जुन थे और यदुवंश में श्री कृष्ण थे। इसलिए मैं इसको अपनी माता समझा और माता कह के प्रणाम किया। ठीक, इंद्र ने कह दिया ठीक किया है अर्जुन ने, लेकिन कहने लगे कि हे इंद्र भगवान, मेरे को तो श्राप दे दिया हिजड़े का। <coughs> अब वो इंद्र जी कहने लगे कि उर्वशी इस बात का क्या बनेगा? अनुबरा जी आप इसका समाधान करो। इंद्र ने समाधान कर दिया कि श्राप बिल्कुल तो निरस्त नहीं हो सकता, परंतु एक साल तो आपने भुगतना ही पड़ेगा। फिर भी हाथ जोड़कर खड़ा हो गया अर्जुन और फिर कहा कि महाराज एक साल तक मैं क्षत्रिय, मैं नर का अवतार मेरे को कहते हैं और श्री कृष्ण का सखा, नारायण का सखा हूँ, एक साल फिर भी मेरे को हिजड़ा रहना पड़ेगा। बोले जाओ अर्जुन, ये हिजड़ा, ये नपुंसकता एक साल तक आएगी, लेकिन वो तेरे लिए वरदान साबित होगा। ये बात थी। अब वहाँ पर आते हैं कि ये चौदह विद्या कहाँ कैसे अर्जुन में हुई। वहाँ से नृत्यकला सीखी, नृत्यकला सीख करके और ये जब के मैंने पहले बताया था कि नौकर लगे राजा कमल नयन के वैराट नगर में जा कर के जाने लगे, तो उस वक्त अर्जुन ने उस श्राप को मांगा कि है इंद्र भगवान, माता उर्वशी, आज मेरे को वो श्राप चाहिए, क्योंकि मेरे को नौकर कौन लगाएगा वैसे। तो वहाँ पर ये बताते हैं, लेख बताता है सुखदेव मुनि जी का कि आधा मर्दाना और आधा जनाना अर्जुन बन जाता है। आधा अर्जुन बना जनाना, आधा वेश किया मर्दाना, जा पहुँचा दरबार में। दरबार में जाकर पहुँचता है <coughs> और खड़ा खड़ा हुआ, खड़ा नजाकत खूब दिखावे और ताली बजा नैन मटकावे, नाम बतावे था बृहन्नला, पहर रहा था गूंठी छल्ला मर्दा के उनियार में। राजा देख करके चकित हो जाता है, बोला भूप कहाँ, कौन कहाँ फिरता, तेरा मटकना मन को हरता, करता है क्या कार बता दे, तू मर्द है या नार बता दे, कर नहीं सका विचार में। वहाँ पर अर्जुन बताता है कि लड़के लड़की खूब पढ़ाऊँ और नाच दिखाऊँ, गाऊँ गाना, दुनिया में कमा के खाना नहीं मर्द नहीं नार में, मैं तो आधा मर्द हूँ आधा जनाना। राजा कहने लगे क्या जानता है? नुबरा जी मैं चौदह विद्या पास हूँ। अब आते हैं आपके इस प्रश्न पर, चौदह विद्या, हाँ चौदह विद्या तो राजा भोज के पास में या थी और या चौदह विद्या पास श्री कृष्ण है, आप कैसे चौदह विद्या? नुबरा जी मैं चौदह विद्या पास हूँ, बृहन्नला ज़रूर हूँ, नपुंसक ज़रूर हूँ, लेकिन चौदह विद्या सीखी हुई है मेरे को। राजा कमल नयन पूछते हैं कि अच्छा अगर वो चौदह विद्या पास हो तो बताइए कौन कौन सी हैं। तो अर्जुन वहाँ पर अब ये आपके प्रश्न का उत्तर आता है कि वो खुलासा करते हैं अर्जुन पहली विद्या राग है और दूसरी रसायन जान, तीसरी है नाटकला, चौथी संबोधन प्रधान, पांचवी वेदांग, छठी अश्वारोहण का प्रमाण, सातवीं है काव्य करना, आठवीं ज्योतिष का सार, नौवीं विद्या तैरना है, दसवीं है शस्त्र की मार, ग्यारहवीं व्याकरण विद्या, बारहवीं है वेद विचार, ब्रह्म ज्ञान तेरहवीं विद्या और चौदह कहते चित्रकार। ये चौदह विद्या वहाँ पर गिनवाई। और फिर आखिरी में इसकी चौथी कली में है कि <laughs> बैठे बड़े बड़े श्रोता, भीम काव्य दरिया के सगोता, होता मान कदरदारों में और ये ज्ञान मिले नहीं बाजारों में, चाहिए घूम लो संसार में। ये चौदह विद्या वहाँ पर उन्होंने खोल कर बताई, खोल कर सुनाई। अर्जुन का वो जो श्राप था उर्वशी वाला, वो वरदान में साबित हुआ। इसलिए चौदह विद्या का खुलासा वैराट नगर में राजा कमल नयन के यहाँ अर्जुन ने किया। यहाँ पर आपके प्रश्न का यहाँ पर समाप्ति होती है, यहाँ पर आपके प्रश्न का विराम होता है। धन्यवाद। <clears throat>